Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी को ईजीएस्ट क्राफ्ट बताने वाली हूँ जो कोई भी बिगनर्स कोई भी बना सकते हैं, जो कभी स्टिचिंग नहीं की है वो लोग भी ये बना सकते हैं। तो देख चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आयन का कवर आपको बताना चाहूँगी। आयन का कवर बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक नॉर्मल कपड़ा ली हूँ। आप चादर, पर्दे या कोई भी वेस्ट क्लोथ आपके पास पड़ा हुआ है वो यूज़ कर सकते हैं। और उसे उसके ऊपर आयन रख के आप दो पीसेस दो पीसेस सेम कट कर लीजिए, जैसा कि मैं आपको वीडियो में शो कर रही हूँ। थोड़े बहुत तिरछे मिर्चे हो जाते हैं कट करते वक्त, उसे भी आप ठीक कर लीजिए जैसा कि मैंने किया है। तो बस कट कर लिया है। अभी मैं बताना चाहूँगी कि इन दोनों के कपड़ों के बीच में मैं नॉर्मल जो आई राइस बैग आता है या फिर आटा आटे का आता है, कुछ भी, या तो आपके पास एक पतला कोई स्पंज पड़ा हुआ है या फिर बकरम आता है, कुछ भी आप बीच में स्टफ़ कर सकते हैं। ये पराठे में जैसे हम स्टफ़ करते हैं मसाले, उसी तरह हम इसमें भी स्टफ़ करेंगे। स्टफ़ नहीं मतलब हम बीच में इसमें लगाएंगे ताकि ये थोड़ा सा कड़क हो जाए। तो अभी मैंने लॉन्ग पीस लिया है कट करके। आप अपने आयन के अकॉर्डिंग चौड़ाई और लंबाई ले लें इस तरीके से। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ ताकि वो स्टिच करते वक्त चारों तरफ आए। तो बस हमें इतने ही ज़रूरत थी, दो टुकड़े कप आयन के नीचे के शेप के और एक बड़ा टुकड़ा चारों तरफ स्टिच करने के लिए। ये देखिए तीन पीस हो गए। ये तीनों पीस को सबसे पहले एक के ऊपर एक रख के दोनों कपड़ों के बीच में बीच में प्लास्टिक लगाएंगे और इसको चारों तरफ से स्टिच कर लेंगे सबसे पहले। ये देखिए एक कपड़ा रखा, फिर उसके बाद प्लास्टिक बैग रखा, फिर दूसरा कपड़ा रखा और हम इसे स्टिच कर लेंगे सबसे पहले। इस तरह से जमा लेंगे और स्टिच कर लेंगे। देखिए मेरा स्टिच हो गया है। प्लास्टिक जो बाहर निकला हुआ है उसे मैं कट कर दूंगी और ये जो लॉन्ग पीस हमने लिया था उसे हम चारों तरफ अटैच कर लेंगे इस तरीके से। एक हिस्सा बच गया है उसे भी अटैच स्टिच कर देंगे। तो ये देखिए बैग जैसा दिख रहा है, दिखा दिख रहा होगा आपको। इसके बाद एक छोटा सा पोर्शन ऊपर की साइड में ऐसा फोल्ड करेंगे इलास्टिक डालने के लिए। तो ये देखिए मैंने फोल्ड कर लिया है। अभी मैं हल्का हल्का सा लास्ट में मैंने खुला रखा है, वहाँ से मैं इसमें इलास्टिक डाल दूंगी। इलास्टिक आप उतनी बड़ी लीजिए जितना आपको आसानी से आप कवर निकाल सकें और लगा सकें। जितनी छोटी जितनी बड़ी रखनी है उतनी आप लगा लें और दोनों हिस्से इलास्टिक के स्टिच कर दें। तो ये देखिए इलास्टिक डाल दिया मैंने। अभी मैं आपको फटाफट से प्रेस में लगा के दिखाती हूँ कवर को।
पहले मैंने थोड़ी छोटी ली थी इलास्टिक, पर कट नहीं की थी। कट करने के पहले मैंने ट्रायल किया, लेकिन छोटी लगी तो मैंने थोड़ा और बढ़ा दिया उसे, उसके बाद कट कर दिया। ये देखिए तो कितना अच्छा दिख रहा है अभी आयन हमारा। अभी आप कहीं पे भी रखिए, रफ सरफेस में रखिए, कहीं पे भी रखिए, स्क्रैचेस नहीं आएंगे। और स्क्रैचेस नहीं आएंगे तो आपका प्रेस काफ़ी सेफ रहेगा आपके लिए, ना तो करंट लगेगा ना ही उसकी कोटिंग ख़राब होगी। कोटिंग ख़राब होने से वो कपड़े कभी-कभी कपड़े ही जला देता है, बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं। अभी मैंने थोड़ी सी एक सीधी पट्टी सिल ली है, तीन तरफ से स्टिचिंग की है और इस तरीके से मैं वायर के लिए भी एक पट्टी बना लूँगी। ये देखिए, और छोटे-छोटे से वेलक्रो के दो पीस लगा दूँगी ताकि हमारा वायर भी इधर-उधर ना हो, सेफ भी रहे। अब मैं फटाफट से अपनी दूसरी बनाई हुई चीज़ आपको दिखाती हूँ। ये मैंने एक टॉवेल लिया है, टॉवेल में थोड़ी सी ख़राब हो गई थी। देखिए इसमें छोटे-छोटे से जगह में छोटे-छोटे से होल हो गए हैं और ये होल जहाँ जहाँ हुए वहाँ से मैं टॉवेल को कट करके इसे निकाल दूंगी। मेरी टॉवेल काफ़ी थिक है तो काफ़ी अच्छा बनने वाला है इसका रग। मैंने इसमें कुछ भी ज़्यादा मेहनत नहीं की, मैं आपको ऐसे ही ऐसी चीज़ें बता रही हूँ जो आप आसानी से टेन मिनट्स में बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने निकाल दिया है साइड से, तीन टुकड़े अभी इसके हो गए और इनको मैं आपस में सिर्फ अटैच कर दूंगी सीधी सिलाई मार के। आप चाहें तो हाथ से भी स्टिच कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें एक फोल्ड, ये स्टिच कर लिया है मैंने, अब मैं इसमें एक फोल्ड कर दूंगी इस तरीके से, और जहाँ से आपको पिंक बॉर्डर दिख रहा है वहाँ से एक सीधी सिलाई भी मार लूँगी। तो ये देखिए मैंने अभी सीधा कर लिया है, अंदर साइड सिलाई चली गई है ये देखिए, और बाहर से बिल्कुल भी स्टिचिंग पता नहीं लग रही है। ये देखिए बनने के बाद ये बहुत ही अच्छा लगता है। और आपको बता देना चाहूँगी कि गीले पे खड़े ना रहिए। अगर आप रहते हैं किचन में काम करते वक्त, वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है, उससे संधिवात भी होता है आयुर्वेद में कहते हैं, और हमारे पैरों के लिए भी प्रॉब्लम हो सकती है आगे चलकर। तो अगर आप किचन में गीले खड़े रहते हैं तो इस तरह का रग बना लीजिए, या रेडीमेड भी आते हैं बहुत सारे, वो भी ले सकते हैं। अभी लास्ट में देखिए दोनों कॉर्नर खुले हुए हैं, वहाँ से आप थोड़ा इसमें फ़ाइबर भी भर सकते हैं। अगर फाइबर नहीं है रुई भर लीजिए, रुई भी नहीं है आपके पास तो पत, एक पतली लेयर आप अपने पुराने कपड़ों की कतरन भी भर सकते हैं, या तो फिर आपकी मोटी टॉवेल है तो जैसे मैंने एकदम सिंपल वे पे सिलाई सीधी सीधी मार के बना लिया वैसा बना लीजिए। तो फ्रेंड्स यहीं पे मैं आप, आप, आपको लास्ट में अभी एक अपना एक छोटा सा वो बताती हूँ कि मैंने क्या बनाया है। तो ये देखिए स्क्वायर शेप में मैंने एक क्वेश्चन बनाया, ये भी बहुत आसान है, लेकिन आज का वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा अगर मैं इसकी इसे भी शेयर करती हूँ तो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। फिर मिलते हैं, ThankYou.